Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhary, I am Dr. Cataract and I am Refractive Surgeon. आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप सफेद मोतियाबिंद या cataract का उपरेशन करवा रहे हैं, तो जैसे मैंने आपको पुरानी वीडियो में भी बताया है कि cataract या सफेद मोतियाबिंद के उपरेशन में जब आँखों के अंदर का लेंस ये वाइट हो जाता है, तो उपरेशन में हम इस लेंस को निकालते हैं और इसकी जगापर एक नया साफसुत्रा लेंस डालते हैं, जिससे लाइट का रस्ता फिर से साफ हो जाता है और हमें दिखना शुरू हो जाता है, कई patients मेरे पास आते हैं ये पूछते वे कि doctor हमने मोतियाबिंद को operation करा लिया, lens डलवा लिया, लेकिन हम इस lens से satisfied नहीं है, कई सारे reasons होते हैं उसमें, ऐसा हो सकता है कि lens की power गलट डल ग कर देते हैं, तो अगर आपकी आँख में गलत पावर डल गई, या आँखों में गलत lens डल गया, या इंसान में multifocal lens डल गया, halos clear दिख रहे हैं, या lens जो है सही position पे नहीं डाला गया, lens टेड़ा पड़ा वाए, center में नहीं है, या गलत position में डाल दिया गया, आँख के बाहर वाले हिस्से में डाल दिया, जिसको ACIOL कहते हैं, या iris claw lens कर लिया, आंग की काली पुतली पे लगा दिया, देखें, आजकल हमारी preference होती है PCIOL, मतलब जहां पे original lens की जगा उपर वाले ने बनाई है, वहीं पे artificial lens को डाला जाए, लेकिन कई साही ऐस तरह के situations हम लोग रोज और उनके मन में ये question होता है कि डॉक सब क्या इस lens को हम exchange कर सकते हैं, क्या इस lens को निकाल के हम दूसरा lens डाल सकते हैं, तो yes, ये आज की date में बिलकुल संभव है, बट हमारी recommendation ये रहती है कि अगर आप lens exchange को प्लान कर रहे हैं, तो within 3 months आपको प्लान कर लेना चाहिए, देखे क्या होता है कि जब हम आपकी आँख में नया lens डालते हैं, तो उस lens के around body अपने आपकी healing या वहाँ पे lens को जकडने की कोशिश करते हैं body कुछ time बात, तो अगर 3 महिने के बाद इस lens को exchange करना होता है, तो ये बहुत ही skillful surgery हो जाती है, and sometime इस surgery में complication या risk के chances भी हो जाते हैं, लेकिन अगर आप जल्दी इसको exchange करा ले, within 3 months करा ले, तो बहुत ही smooth हो जाता है, तो इसमें सबसे पहली situation आती है कि अगर आँख में गलत power का lens डल गया है, अब देखें गलत power ऐसा भी हो सकता है कि spherical power गलत हो गई हो, और गलत power ऐसे भी हो सकता है कि spherical number तो ठीक था, लेकिन आ आँखों की power को खतम कर सकते हैं, लेकिन अगर छोटी मोटी power होती है, माल लेजे लेंस वेंस सब कुछ डाला power difference जादा नहीं था, आदा 1, 2 या 3 number का था, तो ऐसी situation में हम लोग लेजर से भी power हटा सकते हैं, जैसे contour vision या एक add-on lens, कि भाई सपोज हमने आँख में मोतिया बिन करा, थोड़ी सी power रहेगी, दो-3 number की, तो एक extra lens जिसको हम सलको fix lens कहते हैं, इसकी उपर में आपको कई सारी वीडियो दिखा भी चुका हूँ, सलको fix lens डाल सकते हैं, आँख के जो artificial lens है, उसी के उपर एक और लेंस डल जाता है, और चश्मे का power खतम हो जाता है, तो सबसे प लोग अकसर वीडियो देखते हैं, अलग-अलग डॉक्टर से इंट्राक करते हैं, आजकल awareness बहुत जादा हो गई है, तो एक आँख में एक design डलवा लिया, दूसरी आँख में दूसा design डलवा लिया, जैसे एक आँख में monofocal डलवा लिया, लेकिन patient ने research करी, तो दूसरी आ मोनोफोकल डाल दिया, patient uncomfortable है, तो हमें multifocal lens को निकाल के monofocal डालना पड़ता है, कई सारे patient हमाँ पास इस तरह से आते हैं, कि उन्होंने मोतियाबिंद को operation करा लिया, दौनों आँखों में monofocal lens डला लिया, फिर patient इस तरह के request से आता है, कि doctor हमें उस ताइम पे पता ही नहीं थ सकते हैं, कि दौनों आँख में monofocal था, patient को और जादा spectacle independence चाहिए, तो patient अपने lens के design को change करा सकता है, दौनों आँखों में e-dop करा लेते हैं, इस तरह की situations भी हमें मिलती है, फिर कुछ इस तरह की situation मिलती है, कि एक young patient, जिसका बहुत जादा driving का काम है, उसकी आँखों में मा 50 focal lens डाल दिया गया, उनसे driving नहीं हो पारी, उस तरह के patients हमारे पास आते हैं, तो उनका lens exchange कर सकते हैं, और patient को और जादा comfortable कर सकते हैं, तो multiple तरह के situations आती है, बट recommendation यह होती है, कि दौनों आँखों में same design का lens होना चाहिए, ताकि दौनों आँखे आपकी balance रहे, फिर कुछ इ इस तरह की situation है कि मोतिया बिनकी operation के दुरान जो पीछे की जिल्ली होती है, जहां पे lens को support करा जाता है, वो जिल्ली फट गई, तो ऐसे situations में कुछ कभी कबार हम देखते हैं कि AC IOL, या बाहर की सता पे lens डाल दिया, या iris fixed IOL, पुतली पे lens डाल दिया, तो यह भी आगे जाक के trouble कर सकते हैं, तो ऐसे situation में भी lens को हम exchange करते हैं, इस lens को हटा के, दूसरे तरह के lenses, जिसको glued fixed IOL कहते हैं, या scleral fixed SF IOL कहते हैं, इस तरह के special lenses डाल सकते हैं, और patient को comfortable कर सकते हैं, over and all इस video को मेरा बनाने का purpose यह है, कि अगर मोतिया बिंद के बाद, कोई भी इस तरह की situation आए, जिसमें lens की वज़े से नजर खराब हो ली है, तो within 3 months, हम उस lens को exchange करके आपको comfortable कर सकते हैं, बट ऐसन यह कि 3 महने के बाद exchange नहीं हो सकता, अफकोस हो सकता है, कितने सारे videos मैंने आपको दिखाए भी हैं, अभी एक patient का video दिखाया था, जो चंदीगर से patient आये थे, उनकी आँख में multifocal lens था, patient बहुत uncomfortable थे, उनका lens exchange करके नया lens डाला गया, और कई videos दिखाए हैं मैंने ज गलको fix lens डाल के हमने उसको ठीक करा, तो over and all exchange करना possible है 6 महने के बाद भी, लेकिन कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, तो वो of course patient से हम discuss करके उसको सारा plan करते हैं, तो अगर मोतिया बिनके results से आप satisfied नहीं है, तो आपको अपने doctor से opinion लेना चीए lens exchange के बारे में, और जल से जल लेना चीए, ताकि आप पूरी life के लिए comfortable हो जाए, और आपके मन में और कोई भी doubts हो, तो मैं इसे comment section में पूछ सकते हैं, आके एक बाम इसे discuss करी, मैं आपको सारा समझांगो, कैसे कैसे इसको हम लोग execute करते हैं, thank you so much and I'll be back soon.